हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप सबके लिए लेके आई हूँ बहुत ही सिंपल, बहुत ही आसान भुट्टे की रेसिपी। आज जो हम भुट्टा बनाएँगे, प्लेन नहीं बनाएँगे, जो नमक नींबू लगा के खाते वो वाले नहीं, थोड़ा बटरी बनाएँगे, चीज़ी बनाएँगे और इसे आज हम गैस के ऊपर सेकने वाले हैं। तो चलिए आज की रेसिपी देख लेते हैं और वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना, साथ ही बेल आइकन भी दबा देना ताकि आने वाले रेसिपी का अपडेट आपको मिलती रहे। तो यहाँ पर मैंने यहाँ पर एक जाली लिया है, आप जाली के ऊपर रख के सेक सकते हैं या फिर इस तरीके से डायरेक्ट फ्लेम के ऊपर रख के भी कर सकते हैं। अगर आपके पास नहीं है तो आप डायरेक्ट फ्लेम के ऊपर रख के सेक सकते हैं। तो इस तरीके से घुमाते हुए इसे सेके, एक तरफ से डाल के छोड़े ना, और जो गैस की फ्लेम है लो टू मीडियम ही रखें, हाई ना रखें। फिर अगर हाई रखेंगे तो क्या होगा, ऊपर ऊपर तो काला काला हो जाएगा लेकिन अंदर से पकेगा नहीं। तो इसे कम आंच पे, धीमे धीमे आंच पे इसे अच्छी तरीके से घुमाते हुए सेके। इसको सेकने में आपको 10 से 12 मिनट लग जाएंगे। लो फ्लेम पर लगातार घुमाते हुए सेके, तभी हमें अच्छे से पकेगा, नहीं तो कच्चा रहेगा और कच्चा खाने से क्या पेट दर्द होगा। तो इस बात का ध्यान रखें। सिर्फ काला कलर होने से आप ये ना सोचें कि ये पक गया है, तो इसे अच्छी तरीके से घुमाते हुए सेक ले। और sweet corn और ये कॉर्न दो तरीके को होते हैं, एक जो हम बॉईल करके खाते हैं वो स्वीट होते हैं और ये एक सेक के खाते हैं ये दूसरा होता है। ये थोड़े से पके हुए होते हैं, इसे हम पका के ही खाएंगे, लेकिन अगर कितना भी इसे बॉईल करेंगे तो ये मीठा नहीं लगेगा। तो आप देख के लें, क्योंकि बाज़ार में दो तरीके का आते हैं, तो आप कहीं बॉईल करने वाला लेके आ जाए और उसे सेकेंगे तो वो तो अच्छा लगेगा, लेकिन अगर आपने जो पका के खाने वाला है वैसा ला के उसे बॉईल करेंगे तो वो टेस्ट बिल्कुल भी नहीं आएगा और वो कभी पकेगा भी नहीं। तो चलिए इसके लिए एक मसाला तैयार कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने एक चम्मच बटर लिया है। अब उसमें डालेंगे chilli flakes और थोड़े से pizza mix masala. अगर आपके पास ये सब नहीं है तो आप नॉर्मल चाट मसाला और थोड़ा सा जीरा पाउडर, भुना हुआ जीरा पाउडर, नींबू का रस और बटर डाल के मिक्स कर ले। थोड़ा सा नमक भी डालें और यहाँ पर मैंने थोड़ा सा नमक लिया है, बटर में भी नमक रहता है इसलिए मैंने नमक थोड़ा ही डाला है। और इन सबको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। और नींबू का रस लिया है मैंने दो चम्मच, मैंने आधा नींबू लिया है। और इसे अच्छी तरीके से मिक्स करें और ये हमारा एक बटरी सा मसाला बनके तैयार हो गया। और मैंने यहाँ पे पिज़्ज़ा फ्लेवर दिया है, आप कोई भी दे सकते हैं। अब क्या करेंगे, जो गरम-गरम भुट्टा सेका है इसके ऊपर हम इसे लगा देते हैं इस तरीके से। और देखिए कैसे बटर इसके अंदर पिघल रहा है, ये सारा सोखता जाएगा। और ये गरम-गरम में ही करें, ठंडे में ना करें, ठंडा होने के बाद मज़ा नहीं आएगा। इसे गरम-गरम ही सेके और फटाफट बटर इसके ऊपर लगाएं और खाएं।
तो इस तरीके से चारों तरफ घुमाते हुए आप बटर लगा लें। आप चाहें तो इसके ऊपर थोड़ा सा अचार का मसाला होता है ना, जो हम घर में अचार होते हैं उसके मसाले लगा के भी खा सकते हैं इसके ऊपर वो, और फिर और कुछ मसाले लगाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ अचार का मसाला ही काफ़ी है। आप उस तरीके से भी खा सकते हैं। तो देखिए मैं इसके ऊपर थोड़ा सा cheese भी डाल देती हूँ। बच्चे तो खुश होके खा लेंगे, भुट्टे तो ऐसे खाते ही हैं, लेकिन अगर cheese डाल देंगे तो और मज़ा आ जाएगा। बच्चे क्या बड़े भी खाएंगे मज़े लेकर इस तरीके से आप बनाएंगे तो। और थोड़ा सा मैं इसके ऊपर chilli flakes डाल देती हूँ और cheese अभी मेल्ट हो जाएगा क्योंकि भुट्टा अभी गर्म है। और थोड़ा सा हरा धनिया डालते हैं और ये हमारा चीज़ी बटरी रोस्टेड भुट्टा तैयार है। तो चलिए मैं तो इंजॉय कर रही हूँ, आप भी एक बार ट्राई करें इस तरीके से और मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको ये सिंपल सी रेसिपी कैसी लगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया या फिर नए हैं तो आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं आप सबके साथ मिलती हूँ नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye and thank you for watching.